अलो दोस्तों आज अभी देखेंगे हम डिजल मेकेनिक का समेस्टर टू का जो एक महत्वपूर्ण ट्रेप्टर है फलाई विल हैंड सिलिंडर तो इसके जो महत्वपूर्ण कोश्चन है आपका 30 पलस कोश्चन है तो आप लोग देख सकते हैं और चलिए कोश्चन नमरे की में किसी क्तिके परियोग कि तो सीओक लेच सा comments सीकेट कर ब्लाक के बीच में गैस्केट का परियोग होता है ठीक है इस सीडर नमरे सापने मैं क्या होता है तो cylinder block के उपर cylinder head लगा रहाता है, question number 4, cylinder head कास iron के अतरीक्त किस धातु के बने होते है, तो cylinder head कास iron के अतरीक्त aluminum धातु के बने होते है, question number 5, so इंगेज़ टाथ डिसॆंगेज़ करना fly will come करी है, ठीक है question number six देखते है timing gear में sore का कारण होता है noise का कारण जो होता है gear का गलत backless जो होता है इसी की कारण sore होता है question number seven देखते है cylinder bore नापते समे cylinder bore gauge के दिवार के क्या होता है समनांतर रखा जाता है question number eight देखते है engine में damper pulley कहा लगाई जाती है तो crank shaft के आगे damper pulley लगाई जाते है question number nine देखते हैं के engine पर oil sump कहा फिट रहता है तो crank case के नीचे जो रहता है engine oil sump फिट रहता है question number ten देखते है रीम परकार का flywheel की त्रीजिया आर है तथा घुनन गती के के बीच के संब्द दता है दोनों बराबर ता है के बराबर आर question number 13 किस परकार के liner cylinder के घिसे हुए बोर में फिट किये जाता है तो गोल गीला cylinder liner जो हते है घिसे बोर में फिट किये जाते है question number 12 देखते है flywheel में कौन सा bearing फिट रहता है तो इस पी गोट पंदर देखते है क्रेंग साफ्ट के कंपन को समात किया जाता है तो बाइब्रेशन डेंपर लगा करें पीछले चप्टर में भी क्वेश्चन कराया मने डाला था बाइब्रेशन डेंपर ठीके question number 16 देखते है piston अपना stroke कहां पूर्ण करता है तो cylinder block में बने cylinder के अंदर ही अपना stroke पूर्ण करता है question number 17 फ्लाइविल की speed का fluctuation गुणांक होता है N1-N2 बाटाव में क्यों question number 18 देखते है split flywheel का परियोग किसको कम किया किया जाता है परियोग करके तो परतिवाल को कम किया जाता है question 19 देखते हैं इंजन में में इसफाइरिंग किसके करण होता है तो कॉम बाल्ब क्लियरेंस के करण इंजन में में इसफाइरिंग होता है question 20 देखते हैं इंजन में पश्चाक रगति को करने वाले भागर का सहारा देता है तो सिलिंडर ब्लग जो होता है उसको सहरा देखता है question 21 देखता है turning moment diagram में ग्राफ किसके मां देखी जाता है टॉर्क तथा क्रेंगल एंगल क्रेंग एंगल के बीच question 20 देखते है फ्लाइविल का का रहे तो फ्लाइविल का नमें लिखित कारे होता है स्पीड फ्लक्शुएशन के आयाम को कम करना इलेक्ट्रो एलेक्रिक मोटर के पावर कैपिसिटी को कम करना ठीक है question इसका तिसरा जो होगा कार के समय उर्जा मुक्त करना तसा संचित करना यह तीनों सभी हो गया इसका कार होता है question 23 देखते हैं एक इंजन की पूस रोड कह होता है तो बाल्ब टैपेट और रॉकर्स आर्म के बीच होता है question 26 देखते हैं जब लोड टॉर्क से ड्राइबिंग टॉर्क ज्यादा हो तो फलाइविल का बेक्ट जो होता है त्वारित हो जाएगा question 25 देखते हैं धिली चेन को टाइट करने के लिए किसका परिए जाता ह question 26 देखते हैं किसका बना होता है तो और धढले हुए लोहे का cylinder liner बना होता है question 27 देखते हैं फलाइविल के पूरी गुलार्ध में फिट होता है question number last देखते हैं क्रेंग केस के उपर का भाग किसे से जुड़ा रहता है तो cylinder block से जुड़ा रहता है क्रेंग केस के उपर का भाग cylinder block से जुड़ा रहता है अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो like और share करें मिलता है अकला वीडियो में तो तक के लिए धन्यबाद